नमस्कार लाल किताब के महा तोटके के अंतरगत आज एक वेहद महत्तपुर्ण जानकारी लेके आया हूँ सूरे अर्ग देने के कुछ नियम क्योंकि आजकल सोसल मीडिया पे सूरे अर्ग देने के लिए तमाम तमाम नियम बताये जा रहे हैं कुछ बिद्वान तो अपने मन मस्तिक के अनुसार ही सूरे के की पूजा अर्चना के विशाय में जानकारी दे देते हैं बड़े बड़े एस्टोलोजर बड़े जोटसी बड़े बड़े ज्यानी विज्यानी आजकल सोसल मीडिया पे ट्रेंड कर रहे हैं कुछ लोग तो कहते हैं सूरे उच्च का हो तो अर्ग ही नहीं देना चाहिए कुछ लोग कुछ लोग जो है कहते हैं कि सूरे जिनका अच्छा हो वो सूरे की पूजा ही न करें भगवान सूरे का दर्थन ही न करें शूरे का सिध्धान्त ही न मानें ऐसे ऐसे लोग हैं कुछ लोग नकारात्मकता फैलाते हैं तो कुछ लोग सकारात्मकता फैलाते हैं बहुत गलत प्रेंड है क्योंकि अगर कोई प्लेट फार्म मिला है तो उसे सद्विपयोग में लगाएं इसलिए मैं इस सिद्धान्त को तुरंत लेकर के आया क्योंकि आपको जनकारी दें कि सूर्य अर्ग को कैसे दिया जाए और क्यों देना महत्वपुर्ण है क्योंकि हम सनातन धर्मी सूर्य के सिद्धान्त पे चलने वाले हैं हम सनातन धर्मी शूर्य के प्रकास होने पे भी अपना दिन शुरू करते हैं प्राता कालीन शूरी की प्रातना हमारे बेदों ने गाई है ओम भूर भुवा स्वातत सभितुर वरेनियम भर्गो देवश्य धीमही धियो योना प्रचोधयार ये मंत्र भगवान शूरी की अरधना ही तो है गायतरी छंद में है तो शूरी की अरधना आधिकाल से हो रही है तो आज कल के अच्छे बड़े बड़े इस्ट्रोलोजर जोतिस में अलग सिध्धानत पैदा कर दिये हैं बना दिये हैं कि सूरी को अरग नहीं देना चाहिए नहीं तो सूरी और ज्यादा उच्छ हो जाएगा तो गर्मी फैलाए जाएगा गर्मी फैलाएगा तो सर फट जाएगा क्या बाद भगवान सूरी की आराधना से उर्जा मिलती है भगवान सूरी की आराधना से आरूगिता मिलती है भगवान सूरी की आराधना से हर प्रकार के विग्नदूर होते हैं हमारे सास्त्रों ने सूरी की आराधना के लिये तमाम ऐसे उपाय बताएं हैं, जिससे की हर मनो कामनाओं को पूर्ण किया जा सकता है, भगवान सूर्य नारैन को जो व्यक्ति नित्य सूरह अरग देता है, उसके जीवन की समस्त मनो कामनाये पूर्ण हो जाती है, तो हम आज आपको सूरिक को अर्ग देने की एक बहतर बिधी बताने जा रहे हैं सूर्य को जल देने की बिधी भगवान सूर्य को जल देना है तो सबसे अच्छी बिधी यही है कि सूर्योदे के से एक घंटे अंदर भगवान सूर्य को जल दे दे भगवान सूर्य को जल देने के लिए पात्र का चैन का उन्सा करें तामे का पात्र अति उत्तम माना गया है इससे जल्व देने से भगवान सूरी खुस होते हैं हमेशा सूरी अर्ग देते समय आपका मुख उत्तर की ओर होना चाहिए हो सके तो उस लोटे में आप चावल डाल लें लाल पुस्प डालने थोड़ा सा गुर्ड डालना बिरकुल मत भूलें क्योंकि मीठा जल शूरी को देने से हर प्रकार से खुसहाली प्राप्त होती है और इसके साथ साथ हो सके तो लाल वस्तर पहने लाल वस्तर नहीं है तो सर पे लाल गमचा रख लें भीगो के रख लें तो जादा उत्तम है और मंत्र नहीं याद है तो ओम सूरियायनमा इस मंत्र का पाठ करें ये भी मंत्र नहीं याद है तो गायत्री मंत्र अर्था सूरे का आराध्या मंत्र शब्षे उत्तम मंत्र है कोई भी सूर्य अर्ग तीन भागों में दिया जाता है ब्रह्मा विश्णु महेश सत्रजित्तम आकास पाताल पृत्वी के नाम पे इसके बाद ध्यान रखना है कि जल आपके पैरों में ना गिरे इसके शासात भगवान सूर्य को आपको देखना है देखने के लिए एक तरह से यंत्र बनाये जाता है ये दोंगलियां ऐसे अंदर को करके दोंगलियों को आपस में डालके अंगुठे से इसको खीज के ऐसे सर के सामने करके इस दिसा में ऐसे अगर सूर्य को देखेंगे तो सूर्य की नकारात्मक जो उर्जा है वो आपके आँखों को नुकसान नहीं करेगी ये मुद्रा बैदिक संस्किती में है और इसको जरूर सीखिए सीखने के बाद आप इसी मुद्रा से भगवान सूर्य को देखें तीन बार अपने अस्थान से घुमते हुए आप भगवान सूर्य की प्रदच्छना करें उनको प्रणाम करें इस प्रकार से सूर्य अरे की ये संपुर्ण विधी है जो व्यक्ति नित्य नयमितिक सूर्य भगवान को अर्ग देता है उसके जीवन की समस्त बाधाय दूर हो जाती है ये वीडियो भगवान सूर्य नारहन का कैसे लगा इसे आप अपनाएं किसी के बहकावेन में ना आएं सूर्य भगवान हमारे जीवन के लिए आराध्य है सूरे भगवान हमारी सरीर के लिए बहुत महत्तपूर्ण है शूरे भगवान हमारे जीवन के लिए भी बहुत महत्तपूर्ण है इसलिए भगवान सूरे को अर्ग देना हम सनातन धर्मियों का करतब्य है नित्य दें सूरे प्रनाम करें सूरे के अस्तोतर को निश्चित रूप से याद है तो आप चरूर परात्ना करें पगवान सूरे आपके जीवन में खुस होंगे तो राज़्किय कारोबार से सम्मानित करेंगे हर परकारते आपके जीवने खुसहाली होगी सत्रू तो जरूर प्रास्तो होंगे वीडियो कैसे लगा शेयर करिए सब्सक्राइब करिए और कहीं भी कुछ आपको लगता है सुझाओ इमेल पे भी जा सकते हैं वहां लिखेंगे नहीं तो आप कमेंट में ही लिख दीजिएगा हम उसको सुधार करने का प्रयास करेंगे कारिकम तो आपका ही है झाल